हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? लैंडमार्क केस लॉ सीरीज में आज हम लोग एक और नए केस के बारे में बात करने वाले हैं और आज जिस केस का हम लोग डिटेल्ड एनालिसिस करने वाले हैं वो केस है AK Gopalan versus state of Madras. क्या है इस केस की इंपॉर्टेंस, कैसे ये case Mrs Maneka Gandhi versus Union of India के केस से कनेक्टेड है, दोनों केसेस में क्या कनेक्शन है, ये सारी बातें हम समझेंगे और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में इस केस को क्यों पढ़ा जाता है, स्पेशली जब बात आती है आर्टिकल 21 ऑफ the Indian constitution की। तो इन सारे सवालों का जवाब मैं आपको आज इस वीडियो में देने वाला हूं। केस के बारे में बात करने से पहले आप सब लोगों को बोल दूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe the channel. और अब केस को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस केस के फैक्ट्स क्या हैं, ऐसा क्या हुआ था इस केस में। तो चलिए मैं आपको इस केस के सारे फैक्ट्स के बारे में बताता हूं और डिटेल में हम लोग बात करते हैं कि इस केस की शुरुआत कहाँ से हुई थी और इस केस का आउटकम बेसिकली क्या था। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसके बारे में। ईयर था 1947। तो 1947 में ए के गोपालन, अब ए के गोपालन कौन थे? तो he was basically a social and political worker, ठीक है, सोशल एंड पॉलिटिकल वर्कर थे और 1947 में इनको अरेस्ट कर लिया गया था। तो 1947 में ही वॉज अरेस्टेड और किसने अरेस्ट कर लिया था यहाँ पे? तो स्टेट की तरफ से इनको अरेस्ट कर लिया गया था। तो ये केस है स्टेट ऑफ मद्रास के अगेंस्ट में। स्टेट ऑफ मद्रास कैसे? क्योंकि तब तमिलनाडु एक अलग से स्टेट नहीं बना था, तो उस टाइम पे स्टेट ऑफ मद्रास था और इनको प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ में अरेस्ट कर लिया गया था और अलग अलग ऑर्डर्स आ रहे थे जिससे कि इनका जो डिटेंशन टाइम था उसको बढ़ाया जा रहा था। ठीक है, इनका बेसिकली कन्विक्शन नहीं हुआ था, ही वॉज नॉट कन्विक्टेड, लेकिन ही वॉज डिटेन्ड। तो he was detained in the custody. Now अब इन्होंने क्या किया, 1947 में मैंने आपको बताया 1947 दिसंबर में ही इनको डिटेन कर लिया गया था और 1950 में जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आया तो 1950 में जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आया तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के साथ ही फंडामेंटल राइट्स की एंट्री हुई। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब एप्लीकेबल हुआ तो उसके बाद में इनकी तरफ से प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ को चैलेंज करने के लिए ही फाइल्ड ए रिट। तो बेसिकली इन्होंने एक रिट पिटिशन फाइल करी, इन्होंने एक रिट पिटिशन फाइल करी। तो basically he wanted to take the help of he wanted to take the help of Supreme Court और ये चाहते थे कि हेबियस कॉर्पस की रिट जो है वो इशू कर दी जाए। तो हेबियस कॉर्पस की रिट यहाँ पे मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ।
ताकि आप लोग जब भी हेबियस कॉर्पस को पढ़ें तो आपको रेलेवेंट केस लॉ का एग्जाम्पल भी याद आ जाए। तो हेबियस कॉर्पस का रिलेटिंग ये मैटर था, सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने पिटिशन पिटिशन फाइल की थी under article 32 of the Indian constitution. मैं चाहूँगा कि आप साथ साथ में रेलेवेंट आर्टिकल्स के नाम भी याद रखें। सो आर्टिकल कौन सा इन्वॉल्व था? Article 32 of the Indian constitution यहाँ पे इन्वॉल्व था। एंड इनकी ये रिक्वेस्ट थी कि इन्हें रिलीज कर दिया जाए डिटेंशन से, और इन्हें डिटेन कर रखा था कौन से लॉ में? Under the preventive detention act 1950। तो ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट 1950 है ना, इसी की वैलिडिटी को चैलेंज इन्होंने किया था, इसी की वैलिडिटी को इन्होंने चैलेंज किया था। तो कौन सा लॉ था, अब उसके बारे में मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जो लॉ आपको बताया that was preventive detention act, और इन्होंने अपनी पिटिशन में बेसिकली ये कहा था कि ये जो लॉ है ये लॉ बेसिकली अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो इनका ये कहना था कि ये लॉ जो है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अब इस लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहने के लिए इन्होंने कौन कौन से आर्ग्यूमेंट्स दिए, उन आर्ग्यूमेंट्स के बारे में भी बात करते हैं, और आर्टिकल 21 से ये कैसे रिलेटेड है उस एस्पेक्ट को भी हम लोग डिस्कस करते हैं। नाउ अब सबसे पहले इन्होंने ये कहा कि ये जो लॉ है प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट 1950 जो है ये बेसिकली किसको वॉयलेट करता है। तो मैं यहाँ पे part three of the Indian constitution के कुछ आर्टिकल्स के बारे में आपके साथ बात कर रहा हूँ, ठीक है। So part three of the Indian constitution जिसके बेसिस पे ये चाहते थे कि प्रिवेंटिव डिटेंशन के लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाए, तो वो आर्टिकल कौन कौन से थे ये आप ज़रा देखिएगा। सबसे पहले आप देखिएगा article 13 of the Indian constitution. तो आर्टिकल 13 में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई भी ऐसा लॉ है जो कि part three of the Indian constitution का वॉयलेशन करता है तो उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ये किसमें लिखा हुआ है? Article 13 of the Indian constitution. इसके अलावा article 19 of the Indian constitution जिसमें कि बेसिकली छह फंडामेंटल राइट्स हैं, freedom of speech and expression, right to form associations and unions, right to assemble. तो ये जो अलग अलग राइट्स हैं ये किसमें गिवन है? आर्टिकल 19 में गिवन है। इसके साथ साथ इसके साथ साथ आर्टिकल 21 जो इस केस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, रोल प्ले किया था इस आर्टिकल ने, और इसके साथ साथ कौन सा आर्टिकल, और इसके साथ साथ आर्टिकल नंबर था आर्टिकल 22, आर्टिकल 22। सो आर्टिकल 21 किसके बारे में है? लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी को लेकर कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 21। एंड आर्टिकल 22 किसके बारे में बात करता है? आर्टिकल 22 जो बेसिकली बात करता है कि अगर अरेस्ट किया जा रहा है किसी पर्सन को तो उसके प्रोसीजर के बारे में आर्टिकल 22 में लिखा हुआ है।
तो इन्होंने कहा कि ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन का जो एक्ट है बेसिकली ये वॉयलेशन करता है। ये किसका वॉयलेशन करता है? इन सारे आर्टिकल्स का बेसिकली वॉयलेशन करता है। इसलिए क्या कर दिया जाए, इस लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल या इलीगल डिक्लेयर कर दिया जाए, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाए और इन्हें बेसिकली इम्प्रिजनमेंट से रिलीज कर दिया जाए। ठीक है, अब मैं आप सब लोगों को बोलूँगा कि जब भी AK Gopalan Case की बात होती है तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ ये वर्ड हमेशा आता है, and procedure established by law, procedure established by article 21 में ये बहुत एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और बिल्कुल रिलेटेड कॉन्सेप्ट है कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ क्या है and procedure established by law क्या है। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जिसकी बात यूएस कॉन्स्टिट्यूशन में की गई है, लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को शामिल नहीं किया था आर्टिकल 21 में। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा हुआ था basically procedure established by law. ठीक है, प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 21 में लिखा गया है। अब इन्होंने बेसिकली अपनी पिटिशन में यह भी कहा था, अपनी पिटिशन में यह भी कहा था कि पार्ट थ्री का वॉयलेशन करता है प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ, और इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कहा कि ये जो फंडामेंटल राइट्स की जब हम बात करते हैं तो इन सारे आर्टिकल्स को कलेक्टिवली देखा जाए, इन सारे आर्टिकल्स को बेसिकली कलेक्टिवली देखा जाए, कलेक्टिव स्टडी की जाए कि हर एक आर्टिकल जो है वो बेसिकली क्या कह रहा है। और अगर किसी लॉ को कंपेयर करना है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा, किसी भी लॉ को अगर कंपेयर करना है तो कंपैरिजन करने के लिए क्या किया जाए, कंपैरिजन करने के लिए आप ये देखें कि वो लॉ अगर किसी एक पर्टिकुलर आर्टिकल का वॉयलेशन ना करे, लेकिन अगर वो बाकी आर्टिकल्स का वॉयलेशन करता है तो भी उस लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देना चाहिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था इस केस का। आप मेरी इस बात को समझ रहे हैं, ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ? तो उनका बेसिकली ये कहना था कि प्रिवेंटिव डिटेंशन का जो लॉ है, हो सकता है ये किसी एक पर्टिकुलर आर्टिकल को वॉयलेट ना करे, लेकिन अगर ये बाकी आर्टिकल्स को वॉयलेट कर रहा है, बाकी आर्टिकल्स को वॉयलेट कर रहा है, तो भी इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देना चाहिए। ठीक है, और इसलिए कहा कि इनकी कलेक्टिव जो है मिलकर मिलाकर इन आर्टिकल्स को देखना चाहिए। यही डिफरेंस क्रिएट हुआ था AK Gopalan वाले केस से मेनका गांधी वाले केस में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट यहाँ पे अलग था। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट यहाँ पे अलग था। तब कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में नया नया आया था, पहली बार कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में आ गया था। तो अब सुप्रीम कोर्ट का क्या जजमेंट था इस सारे आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर, इन सब के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, अब इसको हम समझते हैं। ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या जजमेंट दिया गया, और इस जजमेंट में मैं आपको कई टेक्निकल एस्पेक्ट्स जो हैं वो समझाने वाला हूँ। कई टेक्निकल एस्पेक्ट्स के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। उनका तो ये कहना था, AK Gopalan जो पिटिशनर थे, उनका ये कहना था कि ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है, इससे मेरी right to life and personal liberty का क्या होता है, वॉयलेशन होता है।
और इस प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ की वजह से मुझे एक जगह बेसिकली क्या कर दिया गया, डिटेन कर दिया गया है, तो मैं कहीं I can not move anywhere in India, मैं कहीं भी बाहर नहीं जा सकता हूँ, तो मेरे आर्टिकल 19 का भी वॉयलेशन है, आर्टिकल 19 का भी वॉयलेशन है। तो ये सारे रीजंस उन्होंने दिए थे और उनका सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट यही था जो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि इन सारे आर्टिकल्स को कलेक्टिवली स्टडी की जाए, कलेक्टिवली देखा जाए। लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, अब इसे हम समझते हैं। लेकिन इसको समझने से पहले मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करना चाहता हूँ, और वो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप लोग मुझसे जुडिशरी पढ़ना चाहते हो, जैसे कि आप लोग हमेशा पूछते रहते हो कि सर आप जुडिशरी की क्लासेस कहाँ ले रहे हो, तो अगर आपको मुझसे जुडिशरी पढ़नी है तो आप मुझसे जुडिशरी क्लासेस ले सकते हो। कहाँ पे? यहाँ पे ले सकते हो। तो Judiciary Exam 360, this is the YouTube channel of Unacademy. तो इस चैनल पे भी आप मुझसे जुडिशरी की फ्री लाइव क्लासेस ले सकते हो। डेली 11 AM मेरी क्लासेस होती हैं, तो इस चैनल पे आप आइए और मेरे साथ लैंडमार्क केसेस पढ़िए, रिविजन कीजिए, जो भी आप पढ़ना चाहते हैं जुडिशरी के लिए वो आप मुझसे पढ़ सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, Judiciary Exam 360 इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और यहाँ पे आप मेरी लाइव क्लासेस जो हैं वो डेली अटेंड कर सकते हैं एट 11 AM। Alright, इसके साथ साथ अगर आप लोग अनअकैडमी के ऊपर जुडिशरी का कोई सब्सक्रिप्शन लेने का प्लान कर रहे हो, अगर आपको अनअकैडमी की जो प्लस प्लेटफॉर्म है, अनअकैडमी प्लस एक पेड प्लेटफॉर्म है, तो अगर आप जुडिशरी का कोई सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो या जुडिशरी का ना लेकर किसी और सब्जेक्ट का या किसी और कोर्स का आप सब्सक्रिप्शन अनअकैडमी प्लस के ऊपर लेते हो, तो वहाँ पे आप मेरा ये कोड यूज़ कर सकते हो and my code is SAVY10। So this is my code. अगर आप मेरे इस कोड को यूज़ करेंगे तो आपको 10% ऑफ मिल जाएगा on purchase of any subscription on the Unacademy plus platform. Alright, इसके साथ साथ ये देखो अनअकैडमी प्लस के कुछ बेनिफिट्स हैं, लाइव क्लासेस होती हैं, वीकली टेस्ट होते हैं, Study Planner है, स्ट्रक्चर्ड कोर्स है, Unlimited access and test analysis. Unacademy plus के ऊपर अभी मेरा सीपीसी का लाइव बैच जो है ऑनगोइंग है, लिमिटेशन का पूरा कोर्स जो है अनअकैडमी प्लस के ऊपर मेरा अवेलेबल है, सीपीसी का जो कोर्स है मेरा ऑनगोइंग है, तो अनअकैडमी प्लस के ऊपर भी आप मुझसे लाइव क्लासेस ले सकते हो। इसके साथ साथ ये अनअकैडमी प्लस का प्राइसिंग प्लान है जिसको आप यहाँ पे देख सकते हो और अपने अकॉर्डिंग आप कोई भी प्राइसिंग प्लान चूज कर सकते हो। और अगर यहाँ पे आप कोड यूज़ करोगे तो आपको 10% ऑफ मिल जाएगा on purchase of subscription of Unacademy plus. Alright, इसके साथ साथ एक और आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन देनी थी कि अगर आप अनअकैडमी की ऐप पे मुझसे फ्री में भी क्लासेस ले सकते हो। जी बिल्कुल, अनअकैडमी लर्नर्स ऐप के ऊपर आप मेरी फ्री क्लासेस अटेंड कर सकते हो जो होती हैं स्पेशल क्लासेस। ये स्पेशल क्लास मेरी डेली होती है अनअकैडमी लर्नर्स ऐप के ऊपर। आपको इसके लिए सिंपली क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा।
तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको मेरे अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आप Unacademy App पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे आप live class अटेंड कर सकते हैं, मेरे साथ अपने डाउट शेयर कर सकते हैं और बहुत कुछ नया सीख सकते हैं अगर आप जुडिशरी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ऑलराइट, Telegram पे अगर आप मेरे साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो Telegram पे मैं आपको मिलूंगा यहाँ। तो Telegram चैनल का नाम यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ and the name of the channel is Sanyog Vyas Judiciary. So here you can find me on Telegram. All right, तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सब लोगों के साथ शेयर कर दी है। Hope to see you all मेरी live class में देखने। जी बिल्कुल वेट करूंगा कि आप सब लोग मेरी live class में आएंगे और वहाँ पे भी बहुत कुछ नया सीखेंगे। चलिए आप वापस आते हैं हमारे केस के ऊपर। तो हमारे केस के ऊपर जब हम बात कर रहे हैं तो प्रिवेंटिव डिटेंशन के लॉ को चैलेंज किया गया था और ये कहा था कि आप कलेक्टिव उनकी स्टडी कीजिए क्योंकि ये वॉयलेशन कर रहे हैं मेरे फंडामेंटल राइट का। अब सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे जो कहा वो इंटरेस्टिंग रहेगा, सुनना बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, ठीक है, alright, so basically in this case Supreme Court disagreed, Supreme Court disagreed and holding that, Supreme Court ने क्या कहा, holding that fundamental right dealt with distinct fundamental right जो डील करते हैं किससे, डिस्टिंक्ट मैटर से, and should be and should be considered. Supreme Court ने क्या कहा, इनको आइसोलेशन में डील किया जाएगा, कंसीडर्ड इन आइसोलेशन। ये बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोल दी। मतलब अगर हम किसी एक सेक्शन की बात करेंगे या किसी एक्ट की बात करेंगे तो उसको हम रेलेवेंट आर्टिकल से कंपेयर करेंगे। जो भी उसका रेलेवेंट आर्टिकल होगा उससे हम क्या करेंगे, उसका कंपैरिजन करेंगे, ना कि बाकी each and every fundamental right उनसे कंपैरिजन नहीं होगा, सिर्फ जो रेलेवेंट वहां पे आर्टिकल होगा उससे ही कंपैरिजन होगा। ठीक है, अब यहाँ पे कोर्ट ने क्या कहा, अब यहाँ पे बेसिकली कोर्ट ने ये कहा, the court held that, the court held that कि जो condition, since the conditions conditions laid out in article 22, ठीक है, वो बेसिकली क्या हुई है, वो हुई हैं बेसिकली सेटिस्फाइड। तो जो कंडीशंस आर्टिकल 22 में थी वो कंडीशंस यहाँ पे क्या हुई है, वहाँ पे कंडीशन सेटिस्फाई हुई हैं। मतलब जो प्रिवेंटिव डिटेंशन का लॉ था वो आर्टिकल 22 को सेटिस्फाई कर रहा था, ठीक है। सो इसीलिए पिटिशनर जो है, इसीलिए जो पिटिशनर है ही वॉज नॉट एंटाइटल्ड, ये बोल दिया गया कि पिटिशनर जो है वो बेसिकली एंटाइटल्ड नहीं है to challenge his detention, to challenge his detention. Alright, अब सबसे इंपॉर्टेंट समझने वाली बात जो है, जो हमें समझनी है, उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। पिटिशनर की साइड से ये भी कहा गया था कि आप इस लॉ को आर्टिकल 21 से कंपेयर कंपेयर कीजिए। आर्टिकल 21 में क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है ना, प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ, ठीक है, no person no person shall be deprived of his life and personal liberty except the procedure established by law. लेकिन साथ में ये कहा गया कि अगर वो प्रोसीजर जो है, वो प्रोसीजर जो है वो बेसिकली अगर वो आर्बिट्रेरी है, वो ऑप्रेसिव है, वो ऑप्रेसिव है, तो उसमें कोर्ट क्या कर सकता है फिर? क्या कोर्ट उसको रिव्यू नहीं कर सकता? क्या कोर्ट उस प्रोसेस को रिव्यू नहीं कर सकता आर्टिकल 21 से? प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ में जो प्रोसीजर है, क्या वो आर्टिकल 21 के अकॉर्डिंग प्रॉपरली काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये काम लेजिस्लेचर का है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा लॉ बनाने का काम लेजिस्लेचर का है। यहाँ पे एक procedure established by law article 21 में लिखा हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ना इस केस में आर्टिकल 21 की बेसिकली एक नैरो इंटरप्रिटेशन दी थी, और यही नैरो इंटरप्रिटेशन जो है ये बाद में मेनका गांधी वाले केस में बदल दी गई थी। उसमें फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि कोई भी जो प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ है, that procedure should not be arbitrary, वो प्रोसीजर आर्बिट्रेरी नहीं होना चाहिए, वो अनफेयर नहीं होना चाहिए, that should not be unreasonable, unreasonable. तो बेसिकली जो यूएस का ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ था उसकी एंट्री इंडिया में कौन से केस में हुई? मिसेस मेनका गांधी वाले केस में हुई। अभी भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ड्यू प्रोसेस नहीं लिखा हुआ, मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं आर्टिकल 21 में अभी भी लिखा हुआ है प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ, लेकिन साथ में कोर्ट ने ये कहा कि वो जो भी प्रोसीजर होगा that procedure should be reasonable not arbitrary, ठीक है, वो प्रोसीजर जो है रीजनेबल होना चाहिए, आर्बिट्रेरी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने बोल दी थी उस केस में। तो बेसिकली एक बहुत लंबी जर्नी रही है AK Gopalan Case से लेकर मेनका गांधी वाले केस में।
AK Gopalan case में सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के एक ही जस्टिस थे जिनका ओपिनियन बाकी जजेस से अलग था, बाकी जजेस से अलग था। और उसके बाद में जब केस आया था आरसी कूपर का केस, तो आरसी कूपर का केस आने के टाइम पे सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोल दी थी कि हाँ, आर्टिकल्स को साथ में कलेक्टिवली रेफर करना चाहिए। और उसके बाद जब मेनका गांधी वाला केस आया तो मेनका गांधी वाले केस में जो सुप्रीम कोर्ट ने एके गोपालन के केस में नहीं किया था वो मेनका गांधी वाले केस में कर दिया, और उसका इम्प्लीमेंट जो है वो बच्चन सिंह वाले केस में हुआ था। उसका जो सबसे बड़ा इम्प्लीमेंटेशन का एग्जाम्पल है वो बच्चन सिंह वाला केस है जो कि 1980 में आया था। तो मैं आप सब लोगों को बोलूँगा कि इस वीडियो के साथ साथ में आप मेरा वो वीडियो भी देखिएगा जिसमें मैंने Mrs Maneka Gandhi versus Union of India वाले केस को एक्सप्लेन किया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो बेसिकली पिटिशनर है was not entitled to challenge his detention under, ठीक है, detention under any other fundamental right, any other fundamental right. जो आर्टिकल 22 की रिक्वायरमेंट्स हैं उनको तो सेटिस्फाई किया जा रहा है, आर्टिकल 22 की रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाई करता है ये लॉ, तो हम आर्टिकल 21 से इसको कंपेयर नहीं करेंगे, हम इसको कंपेयर नहीं करेंगे। तो right to life and personal liberty जो है उससे इसको बिल्कुल भी कंपेयर नहीं किया जाएगा, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में बेसिकली रिजेक्ट कर दिया था इस बात को एक्नॉलेज करने से कि जो सिमिलरिटी है किसमें, due process and procedure established by law. Due process of law जो मैंने आपको बताया कि अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में है, और प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ जो कि जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन, और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ ये लाइन यूज की थी आर्टिकल 21 में। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो इनका डिटेंशन किया गया था एके गोपालन का, वो डिटेंशन पूरी तरीके से वैलिड था, क्योंकि वो डिटेंशन जो है वो आर्टिकल 22 की रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाई कर रहा है। और रही बात आर्टिकल 21 की, तो आर्टिकल 21 में क्या लिखा हुआ है, procedure established by law. Article 21 में तब ये नहीं लिखा हुआ था कि वो प्रोसीजर जो है वो रीजनेबल होना चाहिए, आर्बिट्रेरी नहीं होना चाहिए। Getting my point? तो ये पूरा का पूरा जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट का एके गोपालन वाले केस में। लेकिन आपको मैं लास्ट में एक बार फिर बता रहा हूं कि जब आरसी कूपर का केस आया और उसके बाद में जब मेनका गांधी जी का केस आया तो उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट था वो वहां पे चेंज हो गया था। ऑल राइट, तो गोल्डन ट्रायंगल का जो कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हैं वो फिर मेनका गांधी के केस में किस तरीके से डेवलप हुआ, ये आप मेनका गांधी वाला केस का वीडियो देखकर समझ सकते हैं। और यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सारे आर्टिकल्स को एक्सक्लूसिवली देखा जाएगा, ना कि कलेक्टिवली।
All right, so I really hope कि इस वीडियो से आपको काफ़ी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई होगी about the case of AK Gopalan versus state of Madras. अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और जो लैंडमार्क केसेस के ऊपर मैंने और वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड किए हैं उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। मैं आप लोगों से मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, God bless you all.